नमस्कार, इस कड़ी में हमारे साथ हरियाणा के कांग्रेस प्रवक्ता हमारे साथ रहेंगे फारूक अब्दुल्ला जी, वकील साहब, उनसे बातें करेंगे। हिमाचल में जीत मिली है, जीत का जश्न मनाया जा रहा है, लेकिन कहीं ना कहीं गुजरात में भी एक भारी हार उनको मिली है। लेकिन जब जीत की बात करें हिमाचल की तो एक ऐतिहासिक जीत वहाँ से मिली है। 19 जो सीटें हैं वो अब की बार आगे उनकी रही हैं। 2017 के जो परिणाम है उनको देखा जाए तो कहीं ना कहीं अगर गुजरात की बात करें तो वहाँ उनका ग्राफ घटता हुआ नजर आया। एक बड़ा मतलब यूँ कहें कि बड़ी हार उनकी इसमें हुई है। लेकिन बातें कर रहे हैं जीत के बाद कैसा महसूस कर रहे हैं और भारत जोड़ो यात्रा राहुल जी की लगातार चल रही है, मेवात के लोगों से क्या अपील करना चाहेंगे ये भी उनसे ये भी चर्चा करेंगे। आज हम हरियाणा के मेवात के पुन्हाना विधानसभा के गांव जहटाना में थे। जी, बहुत बहुत स्वागत है सर।
आप सबका बहुत बहुत स्वागत, बहुत बहुत नमस्कार, अस्सलाम वालेकुम। ये जो जीत हुई है हिमाचल प्रदेश के अंदर, कांग्रेस पार्टी की ऐतिहासिक जीत है। ये बताती है कि किस तरह भारत के लोग भारत जोड़ो यात्रा को सही तरीके से ले रहे हैं, सही रिस्पांस मिल रहा है। और ये अपना आप में बताती है कि जो लोग हैं वो अब समझ चुके हैं भारतीय जनता पार्टी का झूठ और लूट की राजनीति का सच। ये समझ चुके हैं कि आज देश के अंदर किस तरह गरीब आदमी को और गरीब किया जा रहा है। आज देश के अंदर 130 करोड़ लोग ऐसे हैं जो निम्न स्तरीय परिवार हैं, जिनको बहुत ज़्यादा गरीब भारतीय जनता पार्टी ने बना दिया। 6 करोड़ मध्यम वर्गीय प्रोग्राम परिवार हैं, 1 करोड़ उच्च वर्गीय परिवार हैं। आज आप देख सकते हैं कि देश की एक बड़ी आबादी जो है वो भूख से मर रही है, उसको दो वक्त की रोटी का इंतजाम नहीं है। आज आप देखेंगे जब विश्व के 121 देशों का जब आंकड़ा लिया गया तो उसमें भारत की जिस स्थिति थी वो नेपाल, भूटान, पाकिस्तान, बांग्लादेश जैसे देशों से वो नीचे थी। भुखमरी भारत में ज़्यादा है, 107वें नंबर पर भारत में भुखमरी में भारत आया है। उन सबको जो देखते हुए कांग्रेस ने कहा कि हम पुरानी पेंशन को योजना को लागू करेंगे, युवाओं को जो बेरोजगार है उनको रोजगार देंगे और जो जो गरीब आदमी है उसकी हम सहायता करेंगे, किसानों का कर्जा माफ़ करेंगे, महंगाई को कम करेंगे। उसके आधार पर जो प्रियंका गांधी जी ने, सचिन पायलट जी ने, भूपेंद्र सिंह जो हमारे बघेल जी मुख्यमंत्री छत्तीसगढ़ हैं, उन्होंने जो वहाँ पर राजीव शुक्ला प्रभारी हिमाचल प्रदेश, प्रतिभा सिंह जो हमारी कांग्रेस अध्यक्ष हैं हिमाचल प्रदेश की, उन्होंने जो वहाँ पे लोगों के वादे किए, उनकी सच्ची बात लगी कि कांग्रेस हमेशा सच्ची बात करती है। तो वहाँ की जनता ने विश्वास जताया है कांग्रेस में। अड़सठ में से चालीस सीटें देकर कांग्रेस पार्टी को पूर्ण बहुमत की सरकार बनाने में सहयोग किया है। उसके लिए हम, हम हिमाचल की जनता का दिल के गहराइयों से आभार व्यक्त करते हैं और हम ये कहते हैं कि हमें खुशी हो रही है कि एक बार फिर से आपने जनता की सरकार जनता द्वारा बनाने में कांग्रेस का सहयोग किया है।
और बहुत जल्द मुख्यमंत्री का निर्णय हो जाएगा और एक बार फिर से लोगों के चेहरों पर खुशहाली आएगी, क्योंकि कांग्रेस कहती हर हाथ शक्ति और हर हाथ तरक्की। और जो भारत जोड़ो यात्रा है वो यार राहुल गांधी जी की 21 तारीख को मेवात में प्रवेश करेगी, जो ऐतिहासिक होगी। मेवात के लोगों का जो भाईचारा है छत्तीस बिरादरी का, वो ऐतिहासिक है और सब बिरादरियां मिलकर भारतीय जनता पार्टी के जो मंसूबे हैं उनको नाकाम करते हुए भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस को मजबूती देगी, भारत जोड़ो यात्रा को मजबूती देगी। ये आप निकट भविष्य में 21 दिसंबर को आपको देखने को मिलेगा।
जी, आने वाले वक्त में जो अभी विधानसभा चुनाव होने वाला है तो उसमें किस तरह की, जिस तरह हिमाचल में आप लोगों ने जीता है, हिमाचल को कांग्रेस ने जीता है, तो उनमें किस तरह का प्रभाव रहेगा और इस जीत के बाद और भारत जोड़ो यात्रा का क्या प्रभाव दिखेगा?
प्रभाव इसका ये है कि चूंकि हिमाचल प्रदेश हरियाणा का और राजस्थान का एक पड़ोसी प्रदेश है, स्वाभाविक है यहाँ पर उसका असर पड़ेगा। लोग समझ रहे हैं और समझ चुके हैं। आप देखेंगे इस बार 2024 में, बल्कि उससे पहले 2023 में कांग्रेस की सरकार राजस्थान में रिपीट करेगी। हिमाचल प्रदेश के साथ में जैसे हमने बनाई, राजस्थान में भी बनेगी, हमारी सरकार मध्य प्रदेश में भी बनेगी, छत्तीसगढ़ में भी बनेगी। और 2024 में आप देखेंगे लोकसभा में चौंकाने वाले रिजल्ट आपको मिलेंगे। एक बार फिर से लोग कांग्रेस को गले लगाएंगे और हरियाणा में 2024 में कांग्रेस की सरकार बनेगी, आपको ऐसा देखने को मिलेगा। इसी ऐसी हम उम्मीद करते हैं और ऐसे हम इस पे उम्मीद पे पूरा आश्वस्त हैं। इससे भारत जोड़ो यात्रा का विशेष तौर पर बहुत प्रभाव पड़ रहा है और लोग बात कर रहे हैं कि कोई नेता तो है जो इतना मेहनती है, इतना मजबूत है, जो पैदल चलकर, जो डेली 25 से 30 किलोमीटर पैदल चल सके। भारतीय जनता पार्टी में एक भी नेता ऐसा नहीं है जो 25 से 30 किलोमीटर डेली पैदल चल सके। और लोग कह रहे हैं कि किसी ने तो भारत को जोड़ने की हिम्मत दिखाई, इसलिए भारत जोड़ो यात्रा एक बहुत ही अच्छी यात्रा चल रही है और इसका लोगों पर प्रभाव पड़ रहा है। लोगों का प्यार और लोगों का सम्मान राहुल गांधी जी को भारतीय जनता पार्टी के लोगों के मंसूबों के खिलाफ भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस को मिल रहा है। और आप ये देखेंगे कि इसका बड़े लेवल पर आपको इसमें जो प्रभाव भी दिखेगा और बदलाव भी दिखेगा।
अच्छा, उसी के साथ बात करेंगे कि जो भारत जोड़ो यात्रा उसकी ज़रूरत क्या पड़ी थी, मतलब ऐसा क्या क्या ज़रूरत थी कि भाई भारत जोड़ो यात्रा निकाली जाए और अब इसका किस तरह से मतलब आगे आज किया गया?
भारत जोड़ो यात्रा बेसिकली ये तीन थीम पर है। इसके जो तीन मोटिव हैं, पहला मोटिव ये है कि जो धार्मिक नफरत भारतीय जनता पार्टी ने देश के लोगों के दिलों में फैलाई है ताकि वोट ले सकें, ना वो हिंदुओं के हैं ना वो मुसलमानों के हैं। उन्होंने मुसलमानों को ठगा हुआ महसूस कराने का काम किया है, हिंदुओं को कि हिंदू हिंदू करके उन्होंने वोट लिया है। आज हिंदुओं की भी हालत ख़राब है, मुसलमानों की भी हालत ख़राब है। हम तो ये कहेंगे भारत के लोगों की हालत ख़राब है। ये नफरत पैदा कर दी है, भाई को भाई दुश्मन मान रहा है, जबकि हर भारतीय एक दूसरे का भाई है, एक दूसरे का सहयोगी है, साथी है। तो उस नफरत को ख़त्म करने के लिए जो आज देश में आप देख रहे हैं महंगाई बढ़ी हुई है। आज आप देखेंगे जो कांग्रेस के समय में सिलेंडर चार सौ रुपये में आता था, आज ग्यारह सौ रुपये में आता है। पेट्रोल और डीजल की कीमतें आसमान छू रही हैं। जो डीजल पचपन रुपये लीटर आता था, आज नब्बे रुपये लीटर आ रहा है। जो पेट्रोल सत्तर रुपये लीटर आता था, वो आज सौ रुपये लीटर आ रहा है। पेट्रोल और डीजल से मात्र आठ सालों में भारतीय जनता पार्टी ने 25 लाख करोड़ रुपए लूटने का काम किया है और उन्हीं 25 लाख करोड़ से 12 लाख करोड़ रुपया बड़े उद्योगपतियों का माफ करने का काम किया है, जो ये महंगाई बढ़ाई हुई है। जो मोदी जी ने जो तीसरा बेरोजगारी के खिलाफ मोदी जी ने कहा था कि अब के बार मोदी सरकार बहुत हुई बेरोजगारी की मार, दो करोड़ रोजगार देने का वादा किया था। आठ साल में उस हिसाब से सोलह करोड़ लोगों को रोजगार मिलना चाहिए था, उसका सिर्फ आठ लाख लोगों को रोजगार मिला है, जो एक परसेंट भी रोजगार नहीं मिला है। भारतीय जनता पार्टी के लोग कहते हैं, स्वयं मुख्यमंत्री प्रधानमंत्री कहते हैं कि पकौड़ा तलें ताकि बेरोजगारी का एहसास ना हो, तो आप तो पकौड़ा भी नहीं तल सकते क्योंकि आपने सरसों के तेल को कांग्रेस के समय में जो सत्तर रुपये में लीटर मिलता था, आज दो सौ रुपये किलो मिलता है, लीटर मिलता है सरसों का तेल, वो भी नहीं तल सकते बेरोजगारी को ख़त्म करने के लिए। इसलिए ये भारत जोड़ो यात्रा की जरूरत पड़ी है ताकि देश से धार्मिक नफरत को ख़त्म किया जा सके, ताकि देश से बेरोजगारी को ख़त्म किया जा सके, ताकि देश से महंगाई को ख़त्म किया जा सके। इसलिए भारत जोड़ो यात्रा निकाली जा रही है।
जी सरपंच साहब हमारे साथ हैं, लड्डू वड्डू खाए हैं, उनसे बातें करेंगे। सर लड्डू खाए हैं आप, जीत का जश्न मनाए हैं, कैसा लग रहा है?
बहुत ही बहुत ही बड़ा खुशी का आज इतिहास का दिन है। जो हमारे हमारे प्रवक्ता ने जो बात इधर जो है मीटिंग ली, हम इससे बड़े खुश हैं और हम राहुल गांधी के इस भारत यात्रा में बढ़ चढ़ के हिस्से लेंगे और हमारी उम्मीद है कि हम खुद फेस टू फेस बात करेंगे राहुल गांधी जी से और हम उसके साथ में राजस्थान की बॉर्डर से और अपनी मेवात की पूरी धरती पर जहाँ तक वो निकलेगा उसके साथ पैदल यात्रा करेंगे।
धन्यवाद। हम आपको बता दें कांग्रेस की जो हिमाचल में जीत हुई उसी के लिए यहाँ जीत का जश्न मनाया गया। कहीं ना कहीं ये भी है कि जो गुजरात है उसमें एक भारी मार्जिन से हार का मुंह भी देखना पड़ा और भारत जोड़ो यात्रा जो कि भारत के देश में निकाली जा रहा है, भारत के लोगों को धर्म के साथ साथ कहीं ना कहीं जो महंगाई की मारे है, कांग्रेस का कहना है कि उसका छुटकारा पाने के लिए यात्रा है और उन लोगों से जोड़ने का काम करेंगे। मेवात की बात करें तो मेवात में जब वो प्रवेश करी तो जनता का ये कहना है कि यहाँ भारी प्यार उनको दिया जाएगा, अच्छा प्यार दिया जाएगा और देश में सबसे ज़्यादा प्यार यहाँ मिलेगा। ये देखने को वक्त बताएगा क्योंकि लगभग 20 दिसंबर से 22 दिसंबर तक यहाँ राहुल जी पहुँचेंगे और राहुल जी के लोग किस तरह से स्वागत करेंगे। बने आप हमारे साथ। कैमरा पर्सन इस्माइल मल्लान जर्नलिस्ट के साथ मैं आपका अपना जकुली DTV news से। धन्यवाद।
तीन का मशहूर इलेक्ट्रो होम्योपैथी अस्पताल, जहां बिना इंजेक्शन ऑपरेशन के होता है इलाज, जैसे लकवा, गुर्दे या पित्त की पथरी, दमा, सांस, फेफड़ों की बीमारी, कोलेस्ट्रॉल, दिल की नसों में ब्लॉकेज या सूजन, बच्चेदानी में रसौली या गांठ, सफेद पानी, शुगर, बीपी, थायराइड जैसी बीमारी, जोड़ों का दर्द, डिस्क स्लिप, घुटने व कमर दर्द, पीलिया या पुराना बुनियादी बुखार, बवासीर या सेक्स समस्याएं, नामर्दी धात, शीघ्र पतन बिना अंग्रेजी दवाओं के इलेक्ट्रो होम्योपैथी से केवल सौ रुपये में इलाज किया जाता है। यहाँ पर like care institute of medical science में सभी डिप्लोमा कोर्स जैसे B E M S, C M S, E D, D M L T, A N M, G N M जैसे नर्सिंग कोर्स कराए जाते हैं।